trading या investing, हम लोगों के दिमाग में अक्सर ये सवाल आता है कि क्या हमें Stock market में TRADE करना चाहिए या फिर हमें INVEST करना चाहिए, और दोनों में से आखिर रिस्क किसमें कम है और पैसा किसमें ज्यादा बनाया जा सकता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूं जो कि दोनों में, trading और investing दोनों में कॉमन है, बट हम लोग कभी भी उन चीजों पर ध्यान नहीं देते, जिसके चलते ना सिर्फ हम लोग बहुत सारा पैसा गंवा देते हैं बल्कि जो प्रॉफिट्स हम लोग कमा सकते थे हम उन पर भी अपना हाथ खो बैठते हैं। सो चलो आगे लेके चलता हूं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि इस वीडियो के अंदर हम इन तीन चीजों के ऊपर प्राइमरीली बात करने वाले हैं, strategy, movements and risk. So पहले अगर हम कंपेयर करें तो trading और investing के बीच में जो सबसे बड़ा डिफरेंस होता है वो होता है आपकी स्ट्रैटेजी का, कि आपकी स्ट्रैटेजी आखिर दिखती कैसी है। सो देखो, trading के अंदर आपकी स्ट्रैटेजी शॉर्ट टर्म होती है और इसके अंदर आपका जो मेन सिनेरियो होता है वो होता है बाय का और सेल का, और ये सारी चीजें बहुत ही ज्यादा फास्ट होती है क्योंकि आपकी स्ट्रैटेजी शॉर्ट टर्म है। वहीं पर ऑन the other hand अगर आप INVEST कर रहे हो किसी भी कंपनी में तो यहां पर आपकी यही स्ट्रैटेजी लॉन्ग टर्म हो जाती है। अब इससे फर्क क्या पड़ता है? देखो, आपकी जो स्ट्रैटेजी है ना, उस स्ट्रैटेजी के बेसिस पर आप अपने डिसीजंस लेते हो। अगर आप TRADE कर रहे हो तो वहां पर क्योंकि आप शॉर्ट टर्म में बाय और सेल कर रहे हो तो आपके लिए ये मैटर ही नहीं करता कि आखिर उस कंपनी के अंदर बहुत सारी चीजें चल क्या रही है, लॉन्ग टर्म में फ्यूचर में वो कंपनी क्या करने वाली है। क्यों? क्योंकि आपको अगले एक साल दो साल की पड़ी ही नहीं है। What you care about is a very short period of time. आपको बहुत ही छोटे टाइम पीरियड के अंदर क्या रिटर्न्स मिल सकते हैं या उस कंपनी की परफॉर्मेंस कैसी जा सकती है, उससे आपको फर्क पड़ता है। Whereas on the other hand अगर आप किसी कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म में INVEST कर रहे हो, investing कर रहे हो, तो ये जो investing है ना, ये होती है एक साल, दो साल, पांच साल या कभी-कभी इससे भी लंबे टाइम पीरियड के लिए। तो यहां पर आपके लिए जो चीज मैटर करती है वो करती है कि आपकी जो स्ट्रैटेजी है उस स्ट्रैटेजी में आपका अप्रोच कैसा है, आप उसमें कौन-कौन सी चीजें कंसिडर करोगे जिस टाइम पर आप वो डिसीजन ले रहे हो। मूविंग फॉरवर्ड, जो सेकंड चीज है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है मूवमेंट्स। मूवमेंट्स का मतलब ये है कि trading में और investing में आपको दोनों सिनेरियोज के अंदर ये पता होना चाहिए कि आपके जो स्टॉक है जिसके अंदर आपने पैसे लगाए हैं, जहां पर आप TRADE या INVEST कर रहे हो, उसकी मूवमेंट्स आखिर किन चीजों के ऊपर डिपेंड करती है या मैं उस मूवमेंट को रीड करने के लिए क्या-क्या कंसिडर करूंगा। सी, जैसे कि trading के अंदर आपके पास टेक्निकल इंडिकेटर्स होते हैं और ये टेक्निकल इंडिकेटर्स आपको ये बताएंगे कि ये स्टॉक ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, इस स्टॉक का क्या सिनेरियो चल रहा है। जैसे कि एक इंडिकेटर है R S, R S I, ये इंडिकेटर होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। तो इस इंडिकेटर की अपनी फंक्शनिंग है। ऐसे ही और भी इंडिकेटर्स होते हैं जिनके अपने फंक्शनिंग होती हैं। उसके बाद अगर आप investing में आ जाते हो तो investing में आपके लिए इंडिकेटर्स मैटर नहीं करते, टेक्निकल इंडिकेटर्स मैटर नहीं करते। यहां पर आपके लिए टेक्निकल इंडिकेटर्स बहुत ज्यादा मैटर करते हैं। इनफैक्ट यहां पे आपके लिए मार्केट सेंटीमेंट बहुत मैटर करता है। क्यों? क्योंकि अगर मान लो मार्केट सेंटिमेंट बुलिश है तो मार्केट ऊपर भागेगी। अगर इस वक्त मार्केट में बुल रन नहीं चल रहा, बेयरिश है मार्केट, थोड़ी सी स्लो है, तो आपकी मार्केट उतनी जल्दी तेज ऊपर नहीं भागेगी। तो शॉर्ट टर्म में आप पैसा नहीं कमा पाओगे, क्योंकि शॉर्ट टर्म में तो मार्केट नीचे जा रही है, ऊपर नहीं जा रही। तो यहाँ पर मार्केट सेंटिमेंट बहुत ज्यादा मैटर करता है। investing के अंदर जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है फंडामेंटल्स। अब फंडामेंटल्स में बहुत सारी चीजें आती हैं, कंपनी की बैलेंस शीट आती है, कंपनी का कैश फ्लो आता है, कंपनी का मैनेजमेंट आता है, और बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं। यहां तक कि एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी आते हैं कि जिस इंडस्ट्री में कंपनी ऑपरेट कर रही है वो इंडस्ट्री कितनी तेज बदल रही है, उसमें क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं। तो दोनों सिनेरियोज के अंदर जो एक्चुअल डिफरेंस है, जो मूवमेंट्स होते हैं, वो मूवमेंट्स अलग-अलग फैक्टर्स पर डिपेंड करते हैं। यहां पर अगर आपको मूवमेंट्स कैप्चर करने हैं तो आपको फंडामेंटल्स रीड करने हैं। अगर आप investing नहीं कर रहे, trading कर रहे हो, trading के अंदर अगर आपको फैक्टर्स देखने हैं कि यार कैसे मेरा स्टॉक ऊपर या नीचे जाएगा, वो आपको टेक्निकल इंडिकेटर से पता लगेगा, फंडामेंटल से पता नहीं लगेगा trading में। मूविंग फॉरवर्ड, अब आते हैं रिस्क पर कि आखिर किस सिनेरियो के अंदर रिस्क मेरा ज्यादा है और कहां पर मेरा रिस्क कम है। देखो trading के अंदर क्योंकि trading शॉर्ट टर्म है तो यहां पर आपका जो रिस्क है वो हमेशा हाई होने वाला है। रीजन बीइंग क्योंकि यहां पर volatility है। जहां पर भी volatility ज्यादा होती है, जो भी मार्केट बहुत ज्यादा ऊपर नीचे जल्दी जल्दी फ्लक्चुएट करती है, वॉलेटाइल होती है, जिस सिनेरियो में आप volatility पर खेल रहे हो वहां पर आपका रिस्क ज्यादा होगा, क्योंकि हो सकता है मार्केट बहुत ज्यादा ऊपर जा रही है, हो सकता है नीचे जा रही है, हो सकता है ऊपर नीचे बहुत ज्यादा तेज तेज मूव कर रही है। सो कुछ भी हो सकता है। जब volatility ज्यादा होती है तो रिस्क ज्यादा होता है। investing के अंदर क्योंकि आपकी इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए है तो आपको शॉर्ट टर्म volatility से कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं, तो इसलिए यहां पर आपका जो रिस्क है वो कंपेरेटिवली कम होता है अगर आप उसको trading से कंपेयर कर रहे हो तो। ऐसा नहीं है कि investing के अंदर रिस्क नहीं है, है, लेकिन investing के अंदर जो आपका रिस्क है वो कंपेरेटिवली trading से कम है, क्योंकि investing में आप डेली डेली या हर पांच दिन में चेक नहीं कर रहे हो कि स्टॉक ऊपर गया नीचे गया क्या सिनेरियो है, क्योंकि वहां पर आपको volatility से फर्क नहीं पड़ रहा, आपने लॉन्ग टर्म के लिए INVEST किया है। मूविंग फॉरवर्ड, अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं ना जिनका हमें ध्यान रखना होता है, और ये चीज दोनों में कॉमन है, चाहे आप trading करो चाहे आप investing करो। अब मैं जो आपको चीजें बताने वाला हूं वो बहुत ही ध्यान से सुनना, क्योंकि दोनों ही सिनेरियोज में अगर आपने इन चीजों का ध्यान नहीं रखा तो ना सिर्फ आपको नुकसान होगा बल्कि जो प्रॉफिट आप कमा सकते थे आप उसे भी मिस आउट कर दोगे। सबसे पहला नॉलेज। आपके पास दोनों सिनेरियो में, चाहे आप trading कर रहे हो चाहे आप investing कर रहे हो, आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। अगर आप trading कर रहे हो तो आपके पास इंडिकेटर्स की नॉलेज होनी चाहिए, आपको चार्ट समझ में आने चाहिए, आपको टेक्निक्स आनी चाहिए, आपको अपना लॉस बचाना आना चाहिए कि कैसे मैं कर सकता हूं। आपको यहां पर बैलेंस करने आने चाहिए अपने ट्रेड्स कि यानी कि मान लो अगर आज मैं दस हजार रुपए का TRADE कर रहा हूं तो अगले दिन मैं बहुत ज्यादा का TRADE नहीं कर रहा हूं, सिर्फ उस लॉस को रिकवर करने के लिए TRADE नहीं कर रहा हूं, मैं नॉर्मल पे ही TRADE कर रहा हूं। अगर मैंने आज बहुत बड़ा लॉस बुक करा है तो मैं कल दोबारा से उस लॉस को रिकवर करने बहुत सारा पैसा नहीं लगाऊंगा, मैं नॉर्मल अमाउंट ही लगाऊंगा जितना मैंने डिसाइड कर रखा है। मूविंग फॉरवर्ड, यहां पर जब आप investing कर रहे होते हो तो भी आपको नॉलेज की रिक्वायरमेंट है। क्यों है? देखो यहां पर आपको फंडामेंटल समझने पड़ेंगे। फंडामेंटल्स में क्या क्या आता है? बैलेंस शीट आती है, कैश फ्लो स्टेटमेंट्स आते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस आता है, ये सारी चीजें आती है, एनवायरनमेंट को कैसे स्कैन करना है, गवर्नमेंट पॉलिसी समझनी है, तो उसके लिए आपके पास नॉलेज होनी बहुत ज्यादा जरूरी है। यहां पर अगर आप investing कर रहे हो, हो सकता है कि अगर आपको टेक्निकल नॉलेज ना भी हो, आपको चार्ट्स ज्यादा समझ में ना आते हो, इंडिकेटर्स के बारे में पता ना हो, बट स्टिल अगर आपको फंडामेंटल समझ में आते हैं कंपनी के, तो आप investing इजीली कर सकते हो। लेकिन दोनों ही सिनेरियो में अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो भैया आप कर रहे हो सट्टा। अगर दोनों सिनेरियोज में, चाहे आप trading करो चाहे आप investing करो, लोग कहते हैं trading करना इज जुआ खेलना, सट्टा लगाना, नहीं, ऐसा नहीं है। ना तो investing सट्टा लगाना होता है, ना ही trading सट्टा लगाना होता है, प्रोवाइडेड आपके पास नॉलेज है उस चीज की जो चीज आप कर रहे हो। अगर आप बिना नॉलेज के करोगे आपके लिए दोनों चीजें ही गैम्बलिंग हो जाती हैं। मूविंग फॉरवर्ड, जो अगली चीज है जो कंसिडर करना है वो है बिग लॉस। देखो तीन चार चीजें होती हैं। पहला होता है स्मॉल प्रॉफिट, दूसरा होता है बिग प्रॉफिट, तीसरा होता है स्मॉल लॉस और चौथा होता है बिग लॉस। स्मॉल प्रॉफिट ठीक है, आपको खुशी मिलती है, बड़े प्रॉफिट से आपको खुशी बहुत ज्यादा मिलती है। जब आपका लॉस छोटा होता है ना तो आपको जो दुख होता है वो थोड़ा कम होता है, बट बिग लॉस में आपका दुख भी ज्यादा होता है, प्लस आपकी लाइफ इफेक्ट होती है, क्योंकि अब आप आगे trading करने में आपको प्रॉब्लम आएगी या investing करने में प्रॉब्लम आएगी। क्यों? क्योंकि आपने कैपिटल खो दिया। देखो आपका जो प्राइमरी एम होना चाहिए वो होना चाहिए कैपिटल को बचाना। आपका जो मूल है ना, मूल कैपिटल जो आपने इकट्ठा कर रखा है, आपका कैपिटल जितना ज्यादा सेफ होगा, जितना सिक्योर होगा, उतनी ही ज्यादा लंबी रेस में आप पैसे कमा सकते हो। सो चाहे आप investing कर रहे हो, चाहे आप trading कर रहे हो, आपको हमेशा, चाहे आप स्मॉल प्रॉफिट्स पर खेल रहे हो, बिग प्रॉफिट्स पर खेल रहे हो, लेकिन आपने कभी भी बिग लॉस नहीं होने देना। बिग लॉस को आप जितना ज्यादा अवॉइड कर सकते हो उतना आप अवॉइड करो, क्योंकि देखो जब आप छोटा प्रॉफिट कमाओगे खुशी थोड़ी कम होगी, ज्यादा कमाओगे खुशी ज्यादा होगी, थोड़ा बहुत लॉस भी हो जाएगा ठीक है, लेकिन अगर आपका बड़ा लॉस हो गया दुख तो होगा ही, प्लस आपका कैपिटल चला जाएगा, तो आप फ्यूचर में जो कमाई कर सकते थे ना, आप उस कमाई को मिस आउट कर दोगे। तो इसलिए आपको बिग लॉस से हमेशा बचकर रहना है। मूविंग फॉरवर्ड, इमोशंस, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। और लोग कहते हैं कि traders को ना इमोशनलेस होना चाहिए, trading में इमोशंस आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, investing में इमोशंस होने चाहिए। नहीं नहीं, दोनों ही सिनेरियोज में आपको इमोशनल नहीं होना। रीजन बीइंग, क्योंकि देखो ये ना ह्यूमन नेचर का लॉ है, ये ये नॉर्मल चीज है, सबके साथ होती है ये। हम लोग ना जब इमोशनल हो जाते हैं किसी चीज को लेकर तो हम लोग रैशनली सोचना बंद कर देते हैं, हम लोग उससे अटैच हो जाते हैं और वही हमें नहीं होना। देखो, अगर आप एक ट्रेडर हो और आपने एक लाख रुपए का प्रॉफिट कमाया, ठीक है, और अगले दिन आपने एक लाख रुपए का ही लॉस कर दिया, तो दोनों ही सिनेरियोज के अंदर आपका जो बिहेवियर है वो सेम होना चाहिए। आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए चाहे आपने प्रॉफिट कमाया हो चाहे आपने लॉस करा हो। रीजन बीइंग, देखो आपका जो गोल है ना वो होना चाहिए अनअफेक्टेड। अनअफेक्टेड, आपको इफेक्टेड नहीं होना है चाहे आप प्रॉफिट कर रहे हो चाहे आप लॉस कर रहे हो। रीजन बीइंग, देखो अगर आप बहुत ज्यादा खुश हो जाओगे जब आपने प्रॉफिट कमाया है तो जब आपका लॉस होगा ना आप इस लॉस को बर्दाश्त नहीं कर पाओगे और इस लॉस को रिकवर करने के लिए फिर आप अपना और ज्यादा कैपिटल रिस्क करोगे, जो कि आपको नहीं करना है। इस चीज का आपको खास खास ध्यान रखना है कि ये हमें नहीं होने देना है, ठीक है। तो आपने दोनों सिनेरियोज में आप ट्रेडिंग कर रहे हो, इन्वेस्टिंग कर रहे हो, चाहे आपका प्रॉफिट हो चाहे आपका लॉस हो, उस प्रॉफिट या लॉस से आपके इमोशंस ट्रिगर नहीं होने चाहिए। आपको दोनों सिनेरियोज में अनअफेक्टेड रहना चाहिए। ये चीज आपको बहुत ज्यादा मदद करेगी एक लॉन्ग टर्म का घोड़ा बनने में। आप लॉन्ग टर्म में इससे बहुत ज्यादा पैसे कमाओगे। मूविंग फॉरवर्ड, पेनी stocks, इस चीज से हमें दूर रहना है। इस चीज से दोनों सिनेरियोज में, चाहे आप ट्रेडिंग कर रहे हो चाहे आप इन्वेस्टिंग कर रहे हो, आपको दोनों सिनेरियोज में पेनी स्टॉक्स से दूर रहना है। मैं आपको इसका रीजन बताता हूं। देखो, जब हम ट्रेडिंग कर रहे होते हैं ना, तो ट्रेडिंग में जब आप शुरुआत करते हो, शुरुआत करते हुए आप ऐसे stocks के अंदर ट्रेड करते हो जहां पर आपको लगता है कि हाँ यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा, जो कि ब्लू चिप stocks होते हैं। उसके बाद जब आपको थोड़ा सा आ जाता है फिर आप पेनी stocks की तरफ जाते हो। और इन्वेस्टिंग में तो ज्यादातर जो लोग हैं वो ऐसे stocks ढूंढते हैं जो कि दो रुपए के हों, तीन रुपए के हों, और वो सोचते हैं कि यार ये तीन रुपए का स्टॉक मान लो तीस रुपए का भी हो गया पांच साल में, तो मेरा तो कैपिटल टेन एक्स हो गया ना। लोग ऐसे सोचते हैं and that is the reason they run behind penny stocks. और सेम चीज traders भी करते हैं। कुछ कुछ traders पेनी stocks में ट्रेड करना प्रेफर करते हैं क्योंकि पेनी stocks को मैनिपुलेट करना आसान होता है और पेनी stocks थोड़े से वॉलेटाइल भी ज्यादा होते हैं। जो बड़ी कंपनीज है ना जैसे रिलायंस वगैरह, इनके stocks बहुत ज्यादा वॉलेटाइल नहीं होते। ऐसा नहीं होगा कि आज रिलायंस किसी प्राइस पर है और अगले दिन किसी अलग ही प्राइस पे पहुंच गया, बट पेनी stocks के साथ वो होता है। तो ये चीज आपका रिस्क बढ़ा देती है। ये चीज से आपको दूर रहना है क्योंकि हो सकता है आप शॉर्ट टर्म में पैसा कमा लो बट लॉन्ग टर्म में ये चीज आपको कभी मदद नहीं करेगी। सो कोशिश करो कि पेनी स्टॉक से आप दूर रहो। अब डेस्टिनेशन, देखो इस चीज का ना ध्यान नहीं रखते लोग। दोनों सिनेरियोज के अंदर आपकी डेस्टिनेशन क्लियर होनी चाहिए, यानी कि आपका प्लान और आपका एग्जिट आपके हाथ में होना चाहिए। लोग क्या करते हैं, जब लोग ट्रेडिंग कर रहे होते हैं तो एंटर कर जाते हैं, बट एग्जिट कब करना है इसका कोई ध्यान ही नहीं रखता। सेम विद इन्वेस्टिंग, लोग एंटर कर जाते हैं, एग्जिट कब करना है कभी ध्यान ही नहीं रखते हैं। और ये बहुत जरूरी है आपके लिए समझना। देखो मैं हमेशा कहता हूं, आप किसी भी स्टॉक में चाहे ट्रेड कर रहे हो चाहे आप इन्वेस्ट कर रहे हो, एंटर करने से पहले आपकी एग्जिट स्ट्रैटेजी प्लान होनी चाहिए। क्योंकि मान लो आपने वही सेम सिनेरियो, आपने इन्वेस्टिंग करी, आपने कोई स्टॉक सौ रुपए पे खरीदा, अब अगर आपने प्लान नहीं कर रखा कि जिस दिन ये तीन सौ पे आ जाएगा मैं इसको बेच दूंगा, तो होगा क्या, जिस दिन ये तीन सौ पे आएगा ना आपका लालच और ज्यादा बढ़ जाएगा। आप बोलोगे कि अभी ये और बढ़ेगा और बढ़ेगा और बढ़ेगा, मैं तो बेचूंगा पांच सौ या हजार पे। अब होगा क्या, कभी-कभी कुछ सिनेरियोज में होता है कि तीन सौ टच करने के बाद ये स्टॉक शायद सौ रुपए से भी नीचे आ जाए, तो हो गया ना आपका नुकसान। तो इस सिनेरियो में आपको पता होना चाहिए आपने कितने पे खरीदा है, आपको बेचना कितने पे है। आपका एग्जिट आपकी एंट्री से पहले प्लान होना चाहिए, आपकी डेस्टिनेशन क्लियर होनी चाहिए। ट्रेडिंग कर रहे हो, कितना पैसा कमाकर निकलना है एक दिन में या एक महीने में या एक साल में, कितने रिटर्न्स निकालने हैं, आपका क्लियर होना चाहिए कि यार मेरे को अगर एक साल में अपने कैपिटल पर बीस परसेंट के रिटर्न आ रहे हैं ना, तो I am doing very good. चाहे वो ट्रेडिंग हो चाहे वो इन्वेस्टिंग हो, अगर मैं बीस परसेंट के रिटर्न निकाल रहा हूं दैट इज गुड. आप ये मत सोचो कि पैसा डबल करना है, ट्रिपल करना है, चार गुना करना है। आप रियलिस्टिक गोल्स सेट करो और रियलिस्टिक गोल्स आपकी डेस्टिनेशन जो है वो आपको हेल्प करेगी सही डिसीजन, सही एक्शंस लेने में। क्योंकि अब आपको पता है कि आप जो घुसे हो ना, आपने निकलना कब है, और आप राइट टाइम पर एग्जिट करके एक अच्छा पैसा कमा सकते हो। अब आ जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज पर, और ये चीज आपको इतना हेल्प करने वाली है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। देखो, एपेटाइट और हैबिट। एपेटाइट का मतलब है कि आपके रिस्क लेने की कैपेसिटी कितनी है। कभी भी अपनी कैपेसिटी से ज्यादा रिस्क मत लो। यानी कि एक एग्जांपल देता हूं, मान लो आपके पास दस लाख का कैपिटल है, चाहे आप ट्रेड कर रहे हो चाहे आप इन्वेस्ट कर रहे हो, अगर आपके पास दस लाख का कैपिटल है तो सबसे पहले आप ये रूल बना लो अपनी लाइफ का कि मेरे कैपिटल का मैं maximum maximum to maximum thirty percent lose कर सकता हूं, उससे ऊपर मैंने जाने ही नहीं देना। मतलब अगर आपके पास दस लाख रुपए हैं, दस लाख का कैपिटल है, तो दस लाख के कैपिटल पे अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो या आप इन्वेस्टिंग कर रहे हो, तीन लाख रुपए तक का नुकसान आप बर्दाश्त कर सकते हो, इससे ऊपर आपने नुकसान नहीं होने देना। तो ये जो थर्टी परसेंट है, ये जो तीन लाख रुपए आपके बन गए, ये आपका रिस्क एपेटाइट है। तो अभी आपका रिस्क एपेटाइट कितना हो गया, तीन लाख रुपए का। मान लो आपका कैपिटल बढ़ गया, आपका कैपिटल अब एक करोड़ का हो गया, तो अब आपका जो रिस्क एपेटाइट है वो परसेंटेज सेम रखो, तो अब आपका रिस्क एपेटाइट थर्टी लैक्स पर आ गया।
इससे क्या होगा, जब आप अर्ली डेज में INVEST कर रहे हो ना, जब आपके पास पैसा कम है बट आपने परसेंटेज सेट कर रखी है, तो जैसे जैसे आपका पैसा बढ़ेगा आपका जो एपेटाइट अमाउंट है वो अमाउंट बढ़ जाएगा बट परसेंटेज सेम रहेगी। तो टेक्निकली आप financial पोजीशन में कभी भी आपके हेर फेर नहीं होगी, आप फाइनेंशियली सिक्योर रहोगे क्योंकि आपकी परसेंटेज फिक्स्ड है। सेवेंटी परसेंट तो आपको बचाना ही है ना, आप सिर्फ थर्टी परसेंट पर रिस्क लोगे। तो अगर आप सिर्फ तीस परसेंट पर रिस्क ले रहे हो, आपके पास स्टिल सत्तर परसेंट पैसा हमेशा रहेगा, चाहे आपके दस लाख की कैपिटल हो चाहे एक करोड़ की कैपिटल हो। सेकेंड चीज है हैबिट। देखो, अगर आपको किसी भी चीज से रेगुलर पैसा कमाना है ना, तो वो आपकी हैबिट का पार्ट होना चाहिए। ये बात आप आज नोट कर लो, आप अपनी लाइफ में कोई भी पैसा तभी कमाओगे जब आप वो काम रेगुलरली कर रहे हो। सी, हो सकता है आप once in a life time कोई काम करके पैसे कमा लो, बट आपको रेगुलर पैसे, रेगुलर रिटर्न्स उसी चीज से आएंगे जो चीज आपकी हैबिट में हो। आज तक ऐसा कोई भी ट्रेडर या ऐसा कोई भी इन्वेस्टर नहीं हुआ जो बंदा साल में एक बारी या फिर साल में एक बारी TRADE या INVEST करता हो या दो साल में एक बारी करता हो और उसके बहुत अच्छे रिटर्न्स आ गए हों। जो भी बंदा trading से पैसा कमा रहा है, जो भी बंदा investing करके वेल्थ क्रिएट कर रहा है, उन सब की एक हैबिट है। trading एक हैबिट है, investing एक हैबिट है। अगर आपकी हैबिट में इन दोनों में से कोई चीज नहीं है तो आप ये कभी भी मत सोचना कि आप trading से पैसे कमा लोगे या आप investing से वेल्थ क्रिएट कर लोगे। दोनों में से कुछ नहीं होने वाला। investing और trading दोनों आपकी हैबिट का पार्ट होना चाहिए। और अगर आपकी हैबिट है INVEST करने की, अगर आप रेगुलरली TRADE करते हो, कोई चीज अगर आप डेली बेसिस पर करते हो या फिर वीकली बेसिस पर करते हो, तो इन दैट सिनेरियो ही आप पैसे कमाओगे, अदरवाइज आप नहीं कमाने वाले हो। Once in a blue moon आप कमा लोगे बट रेगुलरली आप नहीं कमाओगे, अच्छी वेल्थ नहीं क्रिएट कर पाओगे। So this is the thing. अगर आपने इस वीडियो से कुछ ऐसी चीजें सीखी हो जिसके बारे में ज्यादातर लोग बात नहीं करते, आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली हो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपसे ऐसी पावरफुल वीडियोस मिस ना हो। और हो सके तो ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो ताकि उन्हें भी ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें पता लगे जिसके बारे में लोग बात नहीं करते।